Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Samaa Podcast. Today we have Mr. Javed Farooqi from SAMAA TV, a senior journalist with us today. जानेंगे azad kashmir में मौजूदा हालात। जी हाँ, गुज़श्ता एक हफ़्ता हंगामा खेज रहा। लोग सड़कों पर रहे अपने मुतालबात तस्लीम करवाने के लिए। आखिरकार मुतालबात तो तस्लीम हो गए। ये जो लोग सड़कों पर निकले हुए थे ये भी समहाउ मेलो डाउन हो गया है, लेकिन हालात इस नहज पर क्यों पहुँचे? क्या ये जो हालात पहुँचे इस नहज पर, इनके इन्वॉल्वमेंट में कोई फॉरेन फैक्टर्स भी मौजूद है? इस हवाले से हम जानेंगे कि azad kashmir में आखिर चल क्या रहा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम। बिल्कुल ठीक।
सर, जैसे हम बात करते हैं azad kashmir की, और आप जानते हैं कि पिछला हफ्ता बहुत ही जैसे कह दें कि रेड स्टेज पे था, आउटरेज्ड वहाँ पे हालात थे, हंगामा खेज, लोग सड़कों पर निकले हुए मुतालबा तस्लीम करवाने के लिए। आखिरकार ठीक है, मेलो डाउन हो गया सब कुछ, उनके मुतालबात भी तस्लीम कराने का फ़ैसला हो गया है, उनको वादा दे दिया गया इस बारे में। लेकिन आप मुझे ये बताइए कि azad kashmir इस नहज पर क्यों पहुंचा हुआ है, हालात वहाँ पे इतने हंगामा खेज क्यों है?
देखिए, अगर आप इसको सिर्फ azad kashmir की हद तक बात करें ना, तो वो ये मेरा ख्याल है कि हम फिर उसको सही एनालाइज नहीं कर सकेंगे। ये azad kashmir के अंदर अगर लोग बाहर निकले हैं तो वो आम लोग हैं और उनके मुतालबात जो हैं वो आम आदमी के मुतालबात हैं। जो आम आदमी के जो मसाइल उनके भी वही हैं जो मैं और आप यहाँ पर फेस कर रहे हैं।
आम आदमी, हम्म,
जो यहाँ पर पंजाब में, जो राजनपुर में, जो रहीम यार ख़ान में, जो मंडी बहाउद्दीन में, जो सिंध के अंदरून सिंध के जाफराबाद के अंदर जो कर रहा है, ये देखिए, ये हर जगह पर मसाइल वही हैं। मसला पेट का है बुशरा, पेट का मसला है, भूख का मसला है, लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे, लोगों की पूरी नहीं पड़ रही जिसे कहते हैं।
भूख का,
जितनी आमदनी है उससे कहीं ज़्यादा अखराजात हैं और ये चीज़ें देखने वाला कोई नहीं है, कोई इन चीज़ों को रियलाइज़ नहीं कर रहा।
यानी कि रोटी कपड़ा मकान, वही वाले मसले हैं।
रोटी कपड़ा और मकान, अल्लाह आपका भला करे, ये वही बातें हैं।
हम्म,
अच्छा, azad kashmir के लोगों को ये दाद देनी पड़ेगी कि उन्होंने अपने हक़ में आवाज़ उठाई है, ठीक है, और उन्होंने अगर मुतालबा तस्लीम कर लिए हैं, करवा लिए हैं अपने, तो शाबाश है भाई,
ये तो बड़ी अच्छी बात है वैसे। एग्जीक्यूट होंगे, लेकिन आप मुझे ये बताएं वाकई में एग्जीक्यूट भी होंगे? मुतालबा तस्लीम होने में और उनको कर दिखाने में बड़ा फ़र्क है।
बिल्कुल एग्जीक्यूट होंगे, बिल्कुल बिल्कुल एग्जीक्यूट होंगे। जिस लेवल पर ये सारी एक्टिविटी हुई है उसमें आ, मतलब फेडरल गवर्नमेंट ने फौरी तौर पर सदर ममलिकत ने पहले इजलास बुलाया, उसके बाद फिर वज़ीर आज़म ने इजलास बुलाया और उसके लिए बाकायदा तौर पर एक अमाउंट जो है वो उसकी अप्रूवल दे दी गई।
एक्शन लिया है,
और उन उन्हें वो मसला क्या था उनका उनका मसला ये था कि उन्हें सस्ती बिजली मिल रही थी, लेकिन कोई दो साल पहले उनकी वो सस्ती बिजली जो है वो ख़त्म कर दी गई।
फ्री ड्यूटी बिजली, हम्म, गंदम पे,
उन्हें जो सब्सिडीज़ दी जा रही थी वो सब्सिडीज़ गंदम पर और बिजली पर विड्रॉ कर ली गई। अब azad kashmir के लोगों का मामला ये है, वो ये कहते हैं कि Pakistan के अंदर जो बिजली बनती है मजमूई तौर पर, जिसमें आप पन बिजली भी है और थर्मल बिजली भी है, न्यूक्लियर भी है, शमसी तवानाई से भी बनती है, विंड मिल भी है, बेशुमार किस्म की है, कोल पावर से भी है, उसमें सबसे चीपर जो पोर्शन है वो हाइडल का है, पन बिजली जिसे कहते हैं।
हम्म। टाइप्स है, टरबाइन, बिल्कुल बिल्कुल। पान
और वो पन बिजली जो है वो वो कहते हैं कि हमारे इलाके से बनती है, azad kashmir के इलाके में जो मीरपुर में आपने मंगला डैम बनाया है उससे बनती है, आपने नीलम झेलम के ऊपर जो प्रोजेक्ट बनाया है उससे सस्ती बिजली बनती है।
हम्म।
ठीक है, वो तीन चार पाँच रुपये कह लें, जितनी भी आप कह लें, इस रेट पे हम बिजली बनाकर प्रोड्यूस करके आपको देते हैं। तो हमें आप क्यों महंगी बिजली दे रहे हैं? हमें क्यों चालीस पैंतालीस रुपये यूनिट बिजली जो है वो आप कास्ट करते हैं?
ठीक ठीक ठीक।
फिर इसके अलावा ये है कि चूँकि वो एक ज़राई इलाका नहीं है, हिली एरिया है, वहाँ पर ज़ाहिर है कि एग्रीकल्चर नहीं है, गंदम वहाँ पर नहीं होती, तो बाहर से गंदम आती है, तो वो उन्हें आटा सस्ता मिलता था, अब महंगा मिल मिलने लग गया है।
ज़ाहिर है। बाहर से बाहर से आएगी, ऑब्वियसली आएगी।
जैसे बाकी मुल्क के अंदर एक आई महंगाई का एक लहर आई, तो उसी तरह से वही उनके।
जैसे यहाँ पे हालात है वही वही आप देख लें।
लेकिन वहाँ ये हुआ कि उन लोगों ने बहरहाल ये ज़रूर हुआ कि उन्होंने जो मूवमेंट शुरू की उसमें आ, वो फिर पहले पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं, मैं तो ये कहूँगा कि वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ और वहाँ की हुकूमत की ये नाकामी है। देखें, azad kashmir का जो निज़ाम है ये वफ़ाकी हुकूमत चलाती है और वहाँ पर एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है और वो इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वफ़ाकी हुकूमत से सारे रिसोर्सेज लेती है और वो चलाती है। azad kashmir के वैसे अपनी जो उनकी जनरेशन है, रेवेन्यू जनरेशन जो है, वो उनका जो टोटल बजट है वो कोई आ, मेरा ख्याल तीन सौ सवा तीन सौ अरब रुपए है, उसमें फाइव या टेन परसेंट है, यानी वो ख़ुद उनकी अपनी टैक्सेशन, अपनी कलेक्शन, तो इसमें ज़्यादा उन्हें फेडरल गवर्नमेंट से ही पैसे लेने पड़ते हैं।
हम्म।
तो वो फेडरल गवर्नमेंट से पैसे लेने के लिए वहाँ की जो गवर्नमेंट है ये उसका फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने लोगों का केस प्लीड करे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और उनको वो चीज़ें फ़राहम करें जिससे वो महरूम है।
मैं जनाब, लेकिन यह है कि वो इसमें नाकाम रही है, हुकूमत नाकाम रही है, वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ नाकाम रही हैं।
हम्म।
ये कहने दे मुझे कि वो नाकाम रही हैं, नाकाम रही हैं।
मुझे ये बताइए, हुकूमत नाकाम रही, आपने बिल्कुल ठीक बात की, पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी चाहिए था कि वो इस चीज़ को असिस्ट करें हुकूमत की जानिब से। अब जब ये मुतालबात इस तरह सामने आए हैं और उनको तस्लीम इस कंडीशन में किया गया है कि लोग सड़कों पर निकले, अपने मुतालबात के लिए रोए, चीखे चिल्लाए, तो आपको वाकई लगता है कि एग्जीक्यूशन भी होगी कि बस ये अभी के लिए इसको मेलो डाउन करने के लिए, ख़त्म करने के लिए, ये जो हालात थे, केओस था मचा हुआ था, इसको ख़त्म करने के लिए उन्होंने कहा है कि हाँ हम मुतालबात तस्लीम करते हैं,
नहीं, ये डेफिनेटली एग्जीक्यूट होंगे और उसका नोटिफाई हो गए हैं वो चीज़ें। अब उनके बिजली के रेट आपके सामने ही आए हैं ना, वो कि वो तीन रुपये से लेकर छः रुपये तक मुख्तलिफ स्लैब्स में कर दिए गए हैं।
काबिल अमल है। ठीक है ठीक है।
अब वो तकरीबन ना होने के बराबर हो गए।
तो फ्यूचर में मुझे बताइए, जब हम फ्यूचर की बात करते हैं।
उनसे उनसे यही कमिटमेंट है कि ये इसी तरह से रहेंगे, ये इतना ही बिल उनका।
हम्म।
देखिए, असल बात ये नहीं है, मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो ये नहीं है कि वो एक हंगामे हुए हैं, मुजाहरे हुए हैं, एहतजाज हुआ है, उन्होंने मुतालबे रखे हैं, मुतालबे मान लिए गए हैं।
हम्म। जी जी जी।
इसमें जो मुझे दो ख़तरनाक चीज़ें सामने आई हैं वो ये हैं कि एक तो ये कि लोगों को, लोगों के पास जो पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म जो होता है, जिसके लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ एक एजेंट के तौर पर काम करती हैं।
बताइए। काम करती है।
पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या होती हैं? एक पॉलिटिकल एजेंट होती है ना, वो आपकी बात जो है वो लेकर आगे बढ़ती हैं, ठीक है ना।
देखिए, मीडिएटर्स। हम्म।
वो नाकाम हो गई है। मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी जो हैं वो नाकाम हो गई, और वो जब नाकाम हुई हैं, वहाँ की हुकूमत नाकाम हुई है, तो फिर उसके मुकाबले पर प्लेटफॉर्म कौन सा सामने आया?
बिल्कुल ठीक बात की आपने।
वहाँ पर पता चला कि ये मूवमेंट जो है वो ट्रेडर्स की यूनियन जो है, एसोसिएशन जो है वो चला रही है, स्टूडेंट यूनियन चला रही हैं, ट्रांसपोर्टर्स की यूनियन चला रही हैं। इसी तरह से मुख्तलिफ जो फैक्शंस हैं उनके नुमाइंदा तंजीमें जो हैं उन्होंने ये मूवमेंट अपने हाथ में ले ली। इसका मतलब यह है कि आपने सियासी पार्टीज़ ने एक खला पैदा किया, वो नाकाम हो गई, उनकी जगह खला नहीं रहता, खला कभी नहीं रहता, खला ने पुर होना होता है, उसकी जगह पर फिर ये लोग आ गए और एक Action Committee बन गई।
वो वे यूनियन ट्रेडर्स आ गए।
मुझे सबसे ज़्यादा इस पर ख़तरनाक ये बात नज़र आ रही है कि जब पॉलिटिकल एंटिटीज़ जो हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो अपनी जगह छोड़ेंगी तो फिर नॉन पॉलिटिकल लोग वो जगह ले लेंगे।
हम्म, साइड पे, हाँ। और फिर क्या होगा मेजॉरिटी में, क्या होगा फिर इन दी एंड, ये देखें ज़रा।
नॉन पॉलिटिकल लोग जो जब हाथ पे लेंगे तो उससे वो आपको क्या बता के वो आपके लोगों को लेकर किधर चल पड़े, वो वायलेंस की तरफ लेकर चल पड़े,
ब्लाइंडली फॉलो करें और फिर पता नहीं नतीजे और क्या हो इन दी एंड।
ठीक है ना। तो हमारा तो इस वक्त मसला ये है कि हम अपनी सोसाइटी के अंदर भी बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं कि उसको बेहतर किया जाए। इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ हमने एक लंबी जो है वो जंग लड़ी है, अभी भी लड़ रहे हैं कि लोगों को इंतहा पसंदी, लेकिन अगर हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ अपना किरदार अदा नहीं करेंगी तो नॉन पॉलिटिकल लोगों के हाथों में कब्ज़ा कर लेंगे वो, ठीक है ना।
आके कब्जा करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल, और न जाने और किस किस किस्म के हालात हो जाएं।
एक एक तो ये हुआ है। दूसरी बात ये है कि ये kashmir में जिस तरह का एपिसोड चला है उसके बाद आप बाकी मुल्क के लोगों को क्या सबक मिला इससे? इसका सबक ये मिला है, क्या हम ये समझें कि हमारी बात जो है गुफ्तगू से हम अपनी बात नहीं मनवा सकते या कोई हमारी बात नहीं मानेगा, मुझे चीखना पड़ेगा, मुझे चिल्लाना पड़ेगा, मुझे बाहर निकल कर शोर मचाना पड़ेगा, जुलूस निकालना पड़ेगा, टायर जलाने पड़ेंगे।
तो हम सड़कों पे निकल आएंगे। हाँ जी, एग्रेसिव, एग्रेसिव होना पड़ेगा। हम्म,
आप लोगों को इस तरफ लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन हमें यहीं पर सोचना चाहिए कि हम लोगों को इस तरफ ना लेकर जाएं। अब इस वक्त आप मुझे बताएं ना, उषा मुझे ये बताएं कि आपके घर कितना बिजली का बिल आता है और मेरे घर कितना आता है बिजली का बिल।
आप ये यकीन करें कि सोलर के अलावा कितना बिल आ रहा है, फील ही नहीं हो रहा।
ठीक है ना। तो इसके बावजूद कि अच्छा, अब आप सोलर अगर लगा रही हैं तो हुकूमत जो है वो सोलर के पीछे भी पड़ गई है, वो भी आपसे उसका जो फ़ायदा जो है वो भी लेना चाहती है और उसके ऊपर भी ड्यूटी लगा रही है।
किसी हाल में खुश नहीं। हम्म।
सो मैंने जो पहले कहा है कि ये असल मसला आम आदमी की रोटी रोज़ी का है, उसके उसके मसाइल ये हैं, आप उसके मसाइल हल करें।
अच्छा मुझे ये बताएं, अब मुतालबा तो चले आज तस्लीम हो गए, लेकिन अब करंट सिचुएशन क्या है, क्या चल रहा है?
करंट सिचुएशन ये है कि वो सारे मुजाहरे जो हैं, एहतजाज जो है वो कॉल ऑफ हो गया है, लेकिन उसके साथ साथ ये है कि वहाँ पर दो तीन नौजवान जो हैं उनकी डेथ हुई है और वहाँ पर वो मुतालबा कर रहे हैं कि इनका किसास चाहिए उन्हें, यानी कि खून के बदले खून चाहिए।
हम्म
ठीक है, अब इस पे जो है वो हाँ, ये बिल्कुल, ये अभी भी चीज़ें जो है मुकम्मल तौर पर हम ये नहीं कह सकते कि कूल डाउन हुई हैं।
हम्म ये तो बड़ा क्योस है।
तो वो उन्हें एक प्लेटफार्म एक मिल गया है, उस प्लेटफार्म से अब वो ये डिमांड जो है वो कर रहे हैं। इसके साथ साथ ये भी है, उन्होंने ये भी डिमांड किया कि यहाँ पर जो रूलिंग एलीट है उसके जो बड़ा शबशबा है ना उनका, जो लंबी लंबी कारें, बड़े बड़े पैसे, कोठियाँ और प्रोटोकॉल, ये वापस लिया जाए।
प्रोटोकॉल्स के साथ जो रहते हैं,
इसके लिए वहाँ पर ये भी एक आज़ाद kashmir के प्रेसिडेंट ने बिल्कुल इस पर भी एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर दी है जो इन चीज़ों का जायज़ा लेगी कि क्या है और उसको, उस प्रोटोकॉल को और उन मराआत को जो है वो कम किया जाएगा।
ये एक्शन में आई है, यानी हम चेंज देख सकते हैं,
डेफिनेटली देखेंगे चेंज। और मैं तो ये समझता हूँ कि इस चीज़ को पॉजिटिवली लेना चाहिए और बाकी जो मुल्क है उसके अंदर भी ये अगर अपने चलन ठीक कर लें, हमारी जो हुक्मरान अशराफिया है ये अपना चलन ठीक कर ले, और बजाय इसके कि लोग बजाय इसके कि लोग जो हैं वो आगे बढ़कर इनसे छीनने की कोशिश करें, ये खुद ही एक माकूल अपनी पोजीशन जो है वो ले लें।
बहुत बेहतरी आ जाए, आबे से बाहर हो जाएं, घरों से बाहर निकल आए, चीखना चिल्लाना शुरू कर दे, वो नौबत आए ही क्यों? आप देखिए, भूख, रोटी, कपड़ा, मकान एक बेसिक चीज़ है जो हर इंसान को चाहिए ही चाहिए, दुनिया के जिस मर्जी कोने में हो। और azad kashmir के लोगों ने वहाँ पे जो ये प्रोटेस्ट किया, अपनी ज़रूरियात के लिए किया, मेरे ख्याल से वो इस नहज पर पहुँच गए कि उनको घरों से निकलना पड़ा। लेकिन we feel happy about it कि चले मुतालबात तो तस्लीम हो गए, एग्जीक्यूशन की तरफ भी जा रहे हैं, एक्शन भी ले लिया गया। लेकिन सर मुझे ये बताएं कि क्या इन मौजूदा हालात में कोई फॉरेन फैक्टर की इन्वॉल्वमेंट है?
ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। देखिए, azad kashmir एक ऐसी जगह है, देखिए अगर कहीं फैसलाबाद के अंदर ये काम हो रहा हो, लाहौर में ये हो रहा हो या मुल्क के किसी और हिस्से में हो रहा हो, तो शायद आप ये सवाल मुझसे ना करें, लेकिन azad kashmir में हो रहा है तो वहाँ पर फौरी तौर पर आपकी ये हिस्स जो है ये भड़कती है कि ये तो ज़ाहिर है कि एक ऐसा इलाका है कि जिसके बारे में अभी चीज़ें इसका स्टेटस जो है तय होना है और इंडिया के साथ इंडिया के साथ हम इसमें एक ख़ास पोजीशन लिए हुए हैं।
हम्म सेंसिटिव कह सकते हैं हम। हम्म
तो मैं ये समझता हूँ कि वहाँ पर उनका हाथ है या नहीं है, लेकिन बहरहाल जिन लोगों ने इस वक्त का तयन किया है, देखें एक तो पहले तो मैंने तो अप्रिशिएट किया कि ठीक है अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये इस वक्त का जो है, उन्होंने जो इंतखाब किया इन मुज़ाहिरों के लिए, ये किसी तौर मुनासिब नहीं था। इस वक्त इंडिया के अंदर इलेक्शंस हो रहे हैं,
इलेक्शंस हो रही, ये बात कर दी आपने, ठीक।
ठीक। अच्छा, कल ही वहाँ पर लोकसभा के इलेक्शन जो हैं वो उनके जम्मू और kashmir चैप्टर जो है वहाँ पर हुए हैं, जो इंडियन मकबूजा kashmir है वहाँ पर पोलिंग हुई है।
हो, हुए हैं, पोलिंग हुई है वहीं पे। हम्म
तो सारी दुनिया की नज़रें तो थीं मकबूजा kashmir के ऊपर कि वहाँ पर उन्होंने आर्टिकल टू सेवेंटी जो है वो रिपील किया है और उसका स्पेशल स्टेटस ख़त्म किया है। उसके बाद कश्मीरी बड़े गुस्से में हैं, इतने गुस्से में हैं कि वहाँ पर बीजेपी जो पूरे भारत के अंदर दंदनाती फिर रही है और हिंदुत्व के नारे पे वो अखंड हिंदुत्व के नारे पे वो पूरे भारत के अंदर अपनी कंपेन चला रही है, लेकिन उसके इतने बुरे हालात हैं कि पूरे kashmir के अंदर उसे खड़ा करने के लिए कैंडिडेट नहीं मिला।
हम्म
वहाँ पर शदीद मुज़ाहमत है बीजेपी की राह में। इस मौके पर इन मुज़ाहिरों ने लोगों की तवज्जो जो है, इंडिया को ये मदद मिली। इंडिया ने इसको इस तरह से इस्तेमाल करने की कोशिश की कि अपने इंडियन kashmir से हटाकर Pakistan के kashmir की तरफ उन्होंने प्रोपोगेट किया और ये तमाम वो उनका टीवी चैनल्स, उनके मीडिया इसी चीज़ को दिखाते रहे हैं। तो ये इनडायरेक्टली जिन लोगों ने भी इसको डिज़ाइन किया, जो लोग इसके पीछे थे, जाने में या अनजाने में, वो वो इंडिया का पर्पस जो है उसको सर्व कर गए हैं और इसका उनसे इनडायरेक्टली उसे फ़ायदा पहुंचा गए हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये गैर दानिस्ता तौर पर होगा, लेकिन बहरहाल इसमें हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते इंडिया का जो इसके अंदर अमल दखल है, उसका हाथ जो है, क्योंकि भारत जो है देखें उसने जिस तरह से बलूचिस्तान के अंदर मुदाखलत कर रहा है और के पी के के अंदर भी और फाटा के अंदर भी जिस तरह से उसकी इन्वॉल्वमेंट है थ्रू अफ़गानिस्तान, तो यहाँ पर भी ये बईद नहीं है कि उसका जो हो उसकी मुदाखलत हो इसके अंदर, इसके हाथ हो।
इन्वॉल्वमेंट, ठीक है।
तो इस पर मैं समझता हूँ कि हमारे लोगों को भी बहुत खुली आंख से रहने की ज़रूरत है और हमारी हुकूमत को भी इस पर अपना पूरा पहरा देना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है हम पिछले पचहत्तर साल से kashmir की एक जंग लड़ रहे हैं, तो इतना ये तरन वाला नहीं बनना चाहिए किसी चीज़ को।
हम्म अब देखिए जैसे गर्मी है, अब वहाँ पे भी मुतालबा चल रहे हैं इसी बिजली को लेकर, और यहाँ पे देखिए बिजली के यूनिट्स कैसे महंगे हो रहे हैं।
देखिए, मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो है पहलू इसका ये है कि azad kashmir में ये एक मूवमेंट चली है, उन्होंने अपने मुतालबात रखे हैं, उसके लिए स्ट्रगल की है, घरों से निकले हैं और उन्होंने ये मुतालबा तस्लीम करवा लिए हैं।
हम्म
लेकिन ये मसला सिर्फ कश्मीरियों का नहीं है, ये बाकी पाकिस्तानियों का भी मसला है।
पूरे Pakistan का है।
और मैं जैसे मैंने पहले आपसे कहा कि आपके घर कितना बिल आ रहा है, मेरे घर में कितना बिल आ रहा है, इस वक्त बिजली का जो एक सिर्फ ये एक जो हेड है, इसी ने आपके मुल्क की इकॉनमी को भी तबाह कर रखा है और इंडिविजुअल जो इकॉनमी है मेरी और आपकी इकॉनमी उसको भी सबसे ज़्यादा हिट यही चीज़ कर रही है।
यूनिट, हम्म वो भी। आप इतनी इस्तेमाल नहीं करते जितना बिल आ रहा है, तो आप सोचें कि एक आम आदमी अगले चार महीने कैसे गुजारेगा। मई, जून, जुलाई, अगस्त जो है वो कितने पीक पर होंगे गर्मियों में।
अच्छा, अगेन इसमें मैं आपको एक बात बताऊं, इसमें सबसे ज़्यादा जो सफ़र कर रहा है वो आपके सेंट्रल पंजाब के इलाके जो कर रहे हैं, और सेंट्रल पंजाब में भी सबसे ज़्यादा जो सफ़र कर रहा है महंगी बिजली से वो आपका लाहौर का कंज्यूमर कर रहा है। लाहौर में आपके वज़ीर दाखिला ने ये कहा, उन्होंने जब एफ आई ए की कंपेन शुरू की, उन्होंने कहा कि नाइन्टी करोड़ यूनिट जो हैं वो ओवर बिलिंग हुई है। ये ओवर बिलिंग क्या है? ये ओवर बिलिंग वही है जो बिजली चोरी होती है दूसरे इलाकों में, उसको किसी एक जगह से फिर पूरा किया जाता है। मेरे और आपके बिल के अंदर एडिशनल एडजस्टमेंट करके वहाँ से मेरी और आपकी जेबों से निकाली जाता है।
एडजस्टमेंट होती है। हम्म देखे ज़रा कितनी ज़्यादती है।
और ये मुझे ये बताएं कि नब्बे करोड़ की ओवर बिलिंग क्या मुल्क की किसी और बिजली की कंपनी की तरफ से ये बात सामने आई है?
जस्टिफाई होता है? नहीं,
नहीं आई। किसी और कंपनी में इतनी ओवर बिलिंग नहीं है जितनी लाहौर में है, लाहौर लेस्को के अंदर है। लेकिन यह है कि कोई पूछने वाला नहीं है। अब ये तो बताएं कि आपने नब्बे करोड़ ओवर बिलिंग का तो बता दिया, इसमें से आपने जो कैंपेन शुरू की है अभी तक कितने लोगों को वापस किए हैं उनके नब्बे करोड़ यूनिट्स में से उनके यूनिट कितने वापस किए हैं?
ज़ीरो।
ज़ीरो। ठीक है ना। तो ये क्या ये चीज़ें यहाँ पर नहीं पक रही हैं? यहाँ पर लोग तंग नहीं हैं? आपने एक मज़दूर की जो आमदनी है, माहाना तनख्वाह जो है, वो मिनिमम वेज जो है बत्तीस हज़ार रुपये मुकर्रर की की है हुकूमत Pakistan ने।
बिल्कुल।
मुझे कोई भी हुकूमती एहलकार जो है, कोई वज़ीर, मुशीर, वज़ीर आज़म, सदर मुझे बत्तीस हज़ार रुपये में चार लोगों की फैमिली का बजट बनाकर दिखा दे एक महीने का, सवाल ही पैदा नहीं होता। खुदा का नाम लें, इनको ये खुदा का खौफ खाना चाहिए। ये kashmir का एक ट्रेलर चला है, ये पूरी फिल्म ना कहीं चल पड़े। और ये मैं अगेन कह रहा हूँ कि इसको मत देखें कि ये पता नहीं मसला है kashmir हमारा इससे मुतासर हो गया, हमारा kashmir का इशू जो है वो ख़राब हो गया।
सही बात की आप। पूरे Pakistan का मसला है।
कोई kashmir का इशू ख़राब नहीं हुआ। कश्मीरी हमारे साथ हैं, हमारे दिलो जान के साथ हैं हमारे, और हम भी उनके साथ हैं, वो भी हमारे साथ हैं, वो हमारे हैं, हम उनके हैं। आपके Pakistan के अंदर कश्मीरियों का जो किरदार है वो इतना नुमाया है कि Pakistan की तमाम आला पोस्टों के ऊपर कश्मीरी बैठे हुए हैं। अभी आपके जो अमेरिका के अंदर जो एम्बेसडर हैं, कौन हैं? सरदार मसूद कौन हैं? एक कश्मीरी हैं, Pakistan के फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं, Pakistan की सिविल सर्विस के अंदर उनका पूरा किरदार है, Pakistan की फ़ौजी फ़ौज के अंदर उनके वो बड़े उहदों पर बैठे हुए हैं, Pakistan के अंदर बिज़नेस कर रहे हैं, हर तरह से Pakistan की सियासत के अंदर उनका किरदार है। सो कश्मीरियों का कुछ नहीं है, कश्मीरी कहीं नहीं जा रहे। मसला kashmir, हमारा kashmir पर इशू कहीं ख़राब नहीं हुआ, हमारा केस कहीं ख़राब नहीं हो रहा। हमारे कश्मीरी बहुत अच्छे लोग हैं, वो हमारे साथ हैं। असल मसला ये है कि आप गरीब आदमी को प्रोटेक्ट करें, गरीब आदमी की ज़िंदगी आसान करें।
हम्म बेसिक चीज़ें तो प्रोवाइड करें।
ये kashmir का ट्रेलर जो है ये पूरी फिल्म ना कहीं बन जाए।
बिल्कुल ठीक बात की आपने कि देखिए अभी kashmir जो है ना हमारे लिए एक हिंट है, हमारे लिए एक ट्रेलर है, टीज़र है कि हम इससे अलर्ट हो जाएं और यहाँ पे जो हमारे हालात ना कैसे हो जाएं। हम अभी तो लगे हुए हैं कि नहीं नहीं ठीक हो जाएगा सब कुछ, लेकिन हमारे इर्द गिर्द जो चल रहा है उससे हमारी भी सारी इकोनॉमी इफेक्ट तो हो चुकी है ऑलरेडी।
बिल्कुल।
हर गरीब बंदा, आप यकीन करें, आगे आने वाले चार महीने में यही सोचती हूँ कि किस तरह से मैनेज होंगे। सोलर के बावजूद भी जिन लोगों के घरों में बिजली का बिल इतना महंगा आ रहा है, इतना ज़्यादा आ रहा है कि वो कॉम्पनसेट ही नहीं हो रहा, और वापडा जो है वो फ़ी यूनिट जो बिजली लेती है वो वापस दे भी नहीं रही। तो आप यकीन करें कि गरीबों के लिए कितनी सहूलत होनी चाहिए यहाँ पर इस वक्त, एटलीस्ट पूरे साल में इन चार महीनों में गरीबों के लिए कोई ना कोई इस तरह का पैकेज या प्रोजेक्ट होना चाहिए।
देखें, लोग बार बार पूछ रहे हैं कि इलेक्शन कंपेन में जो 300 यूनिट फ्री देने का वादा था वो कहाँ है?
कहाँ गया, कहाँ गया?
आपको पता है इस वक्त 300 यूनिट का बिल कितना आता है? तीस हज़ार रुपये तीन सौ यूनिट का बिल आता है।
और किसी की तनख्वाह भी नहीं होगी तीस हज़ार,
किसी की तनख्वाह भी नहीं है। मैंने बताया कि मज़दूर की मिनिमम वेज जो जो लिखी हुई है, नोटिफाइड है, वो बत्तीस हज़ार है। वो शायद वो बत्तीस हज़ार भी हर जगह नहीं मिलती, ठीक है, वो नहीं मिलती।
उसको नहीं मिलते पूरे, नहीं मिलते, दिहाड़ी पर डे नहीं मिलती पूरी।
और बिजली का बिल आ जाता है तीन सौ यूनिट अगर वो कंज्यूम करेगा पच्चीस तीस हज़ार रुपये बिजली का बिल आ जाएगा। भाई खाएगा कहाँ से, बच्चों को कहाँ से खिलाएगा, बच्चे कहाँ से पालेगा, अपना जिस्मो जान का रिश्ता कैसे वो बरकरार रखेगा।
सही बात की आपने। मतलब आप बिजली के आप बिल्स देते रहेंगे कि आप अपने पे कुछ करेंगे, कोई अपनी भूख मिटाएंगे, आप क्या करेंगे?
हाँ बिल्कुल। सो इसकी तरफ हुकूमत देखे। kashmir का जो मामला है उसकी सेंसिटिविटी अपनी जगह पर है, वो मसला अपनी जगह पर है, लेकिन हुकूमत को ये करना होगा कि ये आम आदमी की जो ज़रूरियात है, उसकी जो ज़िंदगी है, उसको आसान करे। ये बिजली सिर्फ kashmir की नहीं, पूरे मुल्क के अंदर आम शहरियों के लिए सस्ती होनी चाहिए।
पूरे मुल्क का मसला है।
और ये खाने पीने की चीज़ें जो हैं उनको भी सस्ता करें। देखें, आप ये चीज़ें आम आदमी की ज़िंदगी आसान करेंगी तो ही मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम भी आएगा। अदरवाइज़ मैं आपको एक बात बड़ी वाज़ेह कह दूँ, ये चीज़ें किसी के बस में नहीं रहेंगी। जिस तरह से azad kashmir के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज़ एक तरफ हो गई और एक्शन कमेटी बन गई, इसी तरह से Pakistan में भी सियासी पार्टियां मुंह देखती रह जाएंगी और फिर एक्शन कमेटियां बन जाएंगी।
हम्म, यही होगा। बिल्कुल ठीक बात की आपने। azad kashmir में तो मौजूदा हालात हैं ही हैं, लेकिन हम जब Pakistan की तरफ देखते हैं तो Pakistan में भी बढ़ती हुई महंगाई से हर आम शहरी परेशान है। मेरी मौजूदा हुकूमत से ये रिक्वेस्ट है, अपील है कि प्लीज़ आप महंगाई कम करें ताकि हर आम शहरी सुकून की ज़िंदगी बसर कर सके। Thank you Mister Javed Farooqi for being here at Samaa Podcast. और भी बहुत सी बातें करेंगे, आपको अपडेट्स भी देंगे, लेकिन for that you guys need to stay tuned with Samaa Podcast. Till then stay tuned, bye bye.